हाँ तो हेलो एवरीवन, सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। ठीक है, आज की अपनी क्लास है जैसे United Nation and its organs. दोस्तों, यूनाइटेड नेशन और इसके ऑर्गन्स के बारे में हम केवल अपनी स्टडी के बारे में जानें ये ज़रूरी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हम हर रोज़ जब भी न्यूज़पेपर्स वगैरह कोई न्यूज़ वगैरह देखते हैं तो हर बार हर एक हर डेली के न्यूज़पेपर के अंदर हमें एक बार कम से कम यूनाइटेड नेशन वर्ड मिल जाता है। जब भी हम कोई न्यूज़ पढ़ रहे होते हैं, जैसे कि बहुत बार होता है कोई न्यूज़ वगैरह देख रहे होते हैं हम टेलीविज़न के ऊपर, टीवी के ऊपर, तो एंकर बोलता रहता है कि एंकर के साथ जब कोई अपने जैसे राजनाथ सिंह जी काफ़ी बार यूज़ करते हैं, वो बोलते हैं कि हमने un के अंदर इसकी काफ़ी कड़ी निंदा की है, अगर कोई अटैक्स वगैरह हो जो भी हो जाता है उसको हम un के अंदर लेके जाते हैं। तो जब तक हमें ये पता नहीं होगा कि un आखिर है क्या, तब तक हम लोग उस न्यूज़ को समझ नहीं पाएंगे, तब तक मतलब अपना न्यूज़पेपर पढ़ने का कोई मतलब रह नहीं जाएगा। तो इसलिए आज हमारा ये ना सेशन जो यूनाइटेड नेशन के ऊपर है, तो इसे अपने केवल स्टडी से लिंक नहीं करके अपन एक अपने जनरल वे में जनरल नॉलेज के लिए काम में लेते हैं। ठीक है, तो अपना है यूनाइटेड नेशन। अब यूनाइटेड नेशन के लिए पढ़ने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि यूनाइटेड नेशन की आखिर ज़रूरत क्यों पड़ी और ये मतलब ये, ये बना किस कारण की वजह से था, कि किस कारण की वजह से बना दिया गया। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये एक इंटरनेशनल गवर्नमेंट है, ये इंटरनेशनल गवर्नमेंट की तरह कार्य करती है। हाँ ठीक है, काम उसकी तरह करती है, बहुत से मतलब सेगमेंट्स में ये उसी तरह काम कर रही है, परंतु ये इंटरनेशनल गवर्नमेंट नहीं है। तो अब अपन यही समझते हैं कि ये क्यों है। पहले इससे पहले अपन ये समझेंगे कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, आखिर क्या वजह रही कि अपन ने इसको एक इंटरनेशनल गवर्नमेंट अगर मैं बोलें तो इंटरनेशनल गवर्नमेंट के अपन को क्या ज़रूरत पड़ गई इसकी, क्योंकि सभी अलग अलग देशों की सबकी अलग अलग गवर्नमेंट तो है ही, वो सब कोऑपरेट कर रही है, तो आखिर क्या ज़रूरत पड़ गई इसकी। अभी इसके लिए अपने को समझने की ज़रूरत है। अपन पहले जाते हैं 1914 के अंदर। 1914 में क्या हुआ था याद कीजिए। 1914 में हुआ था प्रथम विश्व युद्ध, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। ठीक है, तो अपन एक बार वहां से स्टार्ट करके फिर धीरे धीरे आते हैं और अपन पता करते हैं कि क्या यूनाइटेड नेशन पहला ऐसा इंस्टीट्यूट है जो और इंटरनेशनली काम कर रहा है या इससे पहले भी कोई था। ठीक है, तो सब कुछ ऐसे जानते हुए फिर अपन आएंगे यूनाइटेड नेशन पे, और उसके बाद इसके साथ में अपन इसी के जो ऑर्गन्स हैं मतलब संयुक्त राष्ट्र एवं इसके संघ, इसके अंग सॉरी, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि अगर ये क्या काम करते हैं और इनके बारे में अपने को पढ़ना क्यों जरूरी है। ठीक है, तो अपन पहले जाते हैं 1914 के अंदर। जैसे मैंने बताया कि 1914 के अंदर, 1914 के अंदर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ। यह कब तक चला? 1914 से स्टार्ट हो गया, 1918 के अंदर तक चला। अब इस, अगर अपन बात करें कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की क्या वजह रही कि ये विश्व युद्ध हो गया ऐसी, तो है ना अपन बात करते हैं, इसलिए अपन को समझना चाहिए कि जो भी आज तक के जो भी जितने भी विश्व युद्ध हुए हैं उनके अंदर अगर सेंटर अपन देखें ना उनका, तो यूरोप महाद्वीप रहा है। ठीक है, यूरोप महाद्वीप अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में किस तरह से था ये उसका सेंटर कि, तो अपन देखते हैं कि यूरोप महाद्वीप उन्नीस सौ मतलब 1914 के लगभग 1914 से 1918 जब तक ये युद्ध चला उस समय में सबसे ज़्यादा उभरती हुई आर्थिक व्यवस्था थी, मतलब सबसे डेवलप्ड हो, डेवलपिंग होता हुआ एक महाद्वीप था सबसे बड़ा, जब जो भी अपने देखते हैं उसके अंदर। और उनके अंदर मतलब एक अब वर्ल्ड वॉर की जो अपन बता रहे हैं कि क्या कारण रहे, तो उसमें था कि यूरोपीय शक्तियों का संतुलन बिगड़ना। अब उसमें क्या होता है, यूरोपीय जो भी कंट्रियां थी उनके आपस में मतलब जब भी कोई आदमी बढ़ने लगता है तो उसके एक होता है कि अपन पीछे से खींचने लगते हैं। तो उसके अंदर बहुत सारे कंट्रीज थे जो ग्रो कर रहे थे, कुछ अपर थे, कुछ चल रहे, स्टार्ट हो रहे थे ग्रो करते हुए। तो एक था जर्मनी, अपने यूरोपीय महाद्वीप का है जर्मनी कंट्री, ठीक है। जर्मनी कंट्री क्या था कि 1914 से पहले तक ये साइलेंट था, मतलब राजनीति के अंदर इतना एक्टिवेट नहीं था। लेकिन फिर बाद में धीरे धीरे इसके अंदर एक पर्सन आया वहां पे, बिस्मार्क, समझ रहे हैं। जैसे कि अपने यहाँ पे इंडिया के अंदर आज़ादी के टाइम उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो छोटी छोटी रियासतें बटी हुई थी, उस टाइम पे अपना एकीकरण का काम किया था किसने, लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। उसी तरह यहाँ पे एकीकरण का, जर्मनी के एकीकरण का काम किया था बिस्मार्क ने। ये बात है अठारह सौ इकहत्तर की, ठीक है। जब इसने इसका एकीकरण किया, जर्मनी का एकीकरण किया, तो जर्मनी क्या हुआ कि ये बढ़ने लगा, मतलब ये डेवलप करने लगा और इसका एरिया भी कुछ हद तक बढ़ने लगा, जिससे कि यह क्या यूरोप महाद्वीप के और जो अदर कंट्रीज थे, अपने बात करते हैं फ्रांस, पुर्तगाल वगैरह, ये मतलब क्या कि ये पहले से इस जर्मनी से क्या आगे निकले हुए देश थे, आर्थिक इकोनॉमिक में देखें या फिर अपन और भी से, जो भी सेक्टर्स थे उनके अंदर इससे आगे थे, परंतु धीरे धीरे क्या हुआ, जर्मनी ग्रो करने लगा। तो अब जब भी कोई ग्रो करता है तो आपस के अंदर क्या होता है, डिस्प्यूट होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो जर्मनी की फ्रांस के साथ में डिस्प्यूट होने लगी। अब धीरे धीरे इन दोनों के बीच के अंदर मतलब आम झगड़ा बढ़ने लगा, युद्ध होने की स्थिति होने लगी, ठीक है। ऐसे ही और भी अदर कंट्रीज थी उनके अंदर, जैसे इधर अगर अपन जर्मनी के इस साइड में जाएं अगर यूरोप महाद्वीप में, तो यहाँ देखते हैं अपन ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया हंगरी, इनके और नीचे था एक सर्बिया, इनके आपस के अंदर डिस्प्यूट स्टार्ट हो गए थे, ठीक है। इस तरह से एशियाई महाद्वीप की जो भी शक्तियां थी ना, उनमें संतुलन बिगड़ने लग गया था। अब दूसरा इसका रीजन रहा जर्मनी व फ्रांस की शत्रुता का बढ़ना। अब जर्मनी और फ्रांस के बीच में शत्रुता अपन इंडिया और पाकिस्तान के हिसाब से समझ सकते हैं। कैसे समझ सकते हैं? क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में अगर अपन बात करें ना डिस्प्यूट की, तो उसमें मेन जो सेंटर रहता है वो है कश्मीर का, ठीक है। सेम ऐसे ही इनके बीच में भी एक जगह थी जिसका नाम था अल्से अल्सेस लोरेन। अल्सेस लोरेन जगह क्या की कि पहले जब बाउंड्रीज का मतलब ठीक से एक निर्धारण हुआ नहीं था, उस टाइम पे अल्सेस लोरेन फ्रांस का हुआ करता था, जिसको फिर जर्मनी ने अपनी एकीकरण के दौरान अपने अंदर ले लिया था। मतलब अपन इस तरह से समझते हैं थोड़ा मैप वाइज करके।
देखो ऐसी चीज़ों को अपन अगर ना लिंक करते हुए चलते हैं ना तो अच्छे से समझ में आती है। एक अपन मैं रफली मैप टाइप सा बना रहा हूँ, ये अपन मानते हैं कि जर्मनी है अपना, ठीक है। इसके नीचे इधर की साइड में अपने हैं फ्रांस, ठीक है। इधर अपन बात करें तो इधर आता है इसके हंगरी, ये सॉरी ऑस्ट्रिया, ठीक है, ऑस्ट्रिया हंगरी। ऑस्ट्रेलिया अलग है दोस्तों और ऑस्ट्रिया अलग है, ठीक है, समझना। ऑस्ट्रिया यूरोप महाद्वीप का देश है और ऑस्ट्रेलिया एक खुद महाद्वीप है ना। और इसके नीचे आता है एक अपना सर्बिया, अपना तो यही है, ठीक है। इस तरह से अपन थोड़ा देर इस साइड में थोड़ा समुद्र के बाद में यहाँ स्टार्ट हो जाता है अपना इंग्लैंड। तो अब देखो इन दोनों के बीच के अंदर सीमा विवाद था, यहाँ पे था एल्सेस लोरेंस नाम की एक जगह थी जिसके बारे में इनके बीच में डिस्प्यूट थी। अब ये धीरे धीरे बढ़ने लग गई, तो अब इनके बीच में क्या शत्रुता बढ़ने लगी। तो दोनों कंट्री इस तरह से थे कि अगर युद्ध होता है तो एक बड़े लेवल पे हो सकता है, क्योंकि इनके साथ भी काफ़ी सारी कंट्रीज थी, इनके साथ भी काफ़ी कंट्रीज थी। अब इसके बाद में होता है कि जर्मनी ने क्या किया कि मतलब फ्रांस से अपनी दुश्मनी को बदला लेने के लिए ऐसे बोल सकते हैं कि इन्होंने क्या एक गुप्त संधियां और गुट गुट बनाने स्टार्ट कर दिए। गुप्त संधियां मतलब कि इन्होंने अलग-अलग देशों के साथ में संधि करने लग गए। जैसे जर्मनी ने काफ़ी देशों के साथ में संधि की, ऐसे ही फ्रांस ने भी काफ़ी देशों के साथ संधि की। इस तरह जैसे जैसे गुट बढ़ते गए। और इन अगर अपन ग्रुप्स का देखें ना, इन ग्रुप्स का बढ़ने का मोटो यही था कि कल को अगर युद्ध होता है तो कि मैं अपने मतलब ये देश मेरी तरफ से लड़े। इस तरह से पहले ही इन्होंने युद्ध की एक तैयारी करते हुए इन गुटों को बढ़ावा दिया था, जिसकी वजह से अपना second world first sorry first world war की ये रहा। दूसरा था ऑस्ट्रिया द्वारा सर्बिया पर युद्ध की घोषणा। अब देखिए ऑस्ट्रिया और सर्बिया, यहाँ पे ऑस्ट्रिया अगर देखें ना तो एक उस टाइम पे अगर अपन बात करते हैं तो दो तरह के ग्रुप्स बन गए थे पूरे वर्ल्ड में। एक थे मित्र राष्ट्रमंडल, दूसरे थे धुरी राष्ट्र। धुरी राष्ट्र मतलब ये थे कि यूरोप के जो लगभग सेंटर वाले राष्ट्र थे, जैसे जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रिया हंगरी हो गया, जापान वगैरह, ये थे उसमें धुरी राष्ट्र में। दूसरे थे मित्र राष्ट्र, जैसे फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका, चाइना, ये सब जो मतलब कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जीत हुई थी मित्र राष्ट्रों की, है ना। तो अब इसके अंदर ऑस्ट्रिया, हंगरी और सर्बिया के अंदर क्या रीजन था कि ऑस्ट्रिया हंगरी का एक था उत्तराधिकारी, उस टाइम का राजा, मतलब बनने वाला राजा, प्रिंसेस, जिसका नाम था ऑर्चुड फर्डिनेंड, ठीक है। वो ये 28 जून 1914 की बात थी, ठीक है। तब उसको सेरेवोना, सेरेवोलेना नामक जगह पर उसकी हत्या कर दी गई। किसकी? ऑस्ट्रेलिया के प्रिंसेस की, ठीक है। अब उसने क्या किया कि एक महीने तक ये पता चल करने में लगा दिया कि भाई किसने इसकी हत्या कर दी, किसका इसके हाथ पीछे हाथ है। उसको लास्ट में जब पूरा कंक्लूजन किया तो उसको पता चला कि इसमें सर्बिया का हाथ है, ठीक है। तो उसने इसके एग्जैक्ट एक महीने बाद 28 जुलाई 1914 को हंगरी, ऑस्ट्रेलिया हंगरी ने सर्बिया पे युद्ध की इंटरनेशनल लेवल पे घोषणा कर दी, ठीक है। अब जैसे ही इसने इसकी घोषणा की तो बताते हैं कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की डेट यहाँ से स्टार्ट हो गई थी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को ऐसे मानते हैं कि यहाँ से स्टार्ट हो गया, परंतु मतलब अपन ऑफिशियल ये माना जाता है कि ये डेट थी जिसको ये स्टार्ट हो गया था युद्ध, ठीक है। पर पहले से इसके अब बहुत सारे चल रहे थे, एक दूसरे से एक दूसरे के डिस्प्यूट्स थे, इसलिए जैसे इसने युद्ध के ऊपर हमले की घोषणा की वैसे ही इन सब के जैसे अपने अपने देश साथ में आने लग गए। जैसे ऑस्ट्रेलिया हंगरी का जर्मनी साथ में था, ये इसके साथ जुड़ गया, सर्बिया के थे जैसे फ्रांस वगैरह, ये सब लोग साथ में जुड़ते गए और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या, जर्मनी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हुआ क्या, फिर जर्मनी की हार हो गई। मेन रीजन इसमें था, मेन मोट जो जर्मनी था, मतलब जो हारने वालों में अगर बड़ा राष्ट्र को देखे तो उसमें जर्मनी था, तो जर्मनी की हार हुई और मित्र राष्ट्रों की जीत हो गई, ठीक है। अब जब ये लोग जीत गए मित्र राष्ट्र, जापान, सॉरी जापान तो हारने वालों में था, जर्मनी के साथ में था, फ्रांस, रूस हुआ, अमेरिका हुआ, तो इन लोगों ने क्या, मित्र राष्ट्र ने मिलकर के इन लोगों के साथ युद्ध एक संधि के तहत खत्म किया। उसके बाद पेरिस शांति समझौता, पेरिस शांति सम्मेलन किया गया। उसके अंदर काफी सारी ऐसी संधियां बनाई गई, ठीक है, जो मतलब जिनके तहत इनके ऊपर फिर युद्ध रुका और उन्होंने उन पे इनके हस्ताक्षर करवाए गए, साइन करवाए गए कि भाई हम इन नियम्स को मानेंगे। एक तरह मतलब इनके ऊपर खूब सारी कुछ नियम्स रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई। जैसे जर्मनी के ऊपर बात करें तो जर्मनी को ना एक इस पूरे वर्ल्ड वॉर का एक जिम्मेदार बता दिया गया कि जिससे अब इसकी वजह से जितनी भी क्षतिपूर्ति हुई है वो सब जर्मनी वहन करेगा। एक मतलब इसके ऊपर इकोनॉमिक भार ये लगा दिया कि भाई तुम्हें अभी ये क्षतिपूर्ति करनी है, ठीक है। दूसरा था कि इसको और रिस्ट्रिक्शन लगा दी कि बोले एक लाख से ज़्यादा तुम सेना नहीं रख सकते। एक हथियारों का भी रिस्ट्रिक्शन लगा दिया कि भाई एक लेवल तक तुम यहाँ तक क्या हथियार रख सकते हो, इसके बाद में हथियार नहीं रखते। तो ऐसी काफ़ी सारी थी और इसके अंग डिस्प्यूट कर दिए गए। जैसे यहाँ पे वो था एल्सेस लोरेन, ये फ्रांस को दे दिया गया। कई जो और भी यहाँ के यूरोप देश के इसके जो पड़ोसी देश थे जिनसे इसका एरिया का डिस्प्यूट चल रहा था, वो उनको इससे ख़त्म करके उनको दे करके इस डिस्प्यूट को रोक दिया गया। इससे जर्मनी क्या एकदम भड़का हुआ सा था, पर इसको मानना पड़ा क्योंकि ये हार गया था। तो वह इसके जो जर्मनी के साथ संधि हुई थी इसके अंदर वो इंपॉर्टेंट है, जो है वर्षो वर्सोई की संधि। तो ये भाई साहब कब हुई थी? वर्सोई की संधि हुई थी 28 जून 1919 को, ठीक है। तो ये संधि अपने को ध्यान रखने में है कि वर्साई की संधि कब हुई थी, 28 जून 1919, ठीक है। ये कभी-कभी क्या एग्जाम्स के वगैरह पूछ लिया जाता है, ठीक है। इसके बाद में तो ब्रिटिश भारतीय सेना। अब बताएं कि अपना अपना क्या रोल था अपने देश का इस युद्ध के अंदर से, अपन किस साइड से थे। तो देखो अपन उस टाइम पे क्या ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन हुआ करते थे, तो उस टाइम में अपनी भी एक भारत से भी लगभग 10 लाख सैनिक इसमें भाग लेते हैं। और उस सेना को बोला गया था ब्रिटिश भारतीय सेना। 10 लाख सैनिकों ने भाग लिया और कम से कम ये दुख की बात थी कि पिचहत्तर हजार के लगभग लोग इसमें मारे गए अपने। तो इसमें क्या, जब युद्ध के समाप्ति हुई तो काफ़ी ज़्यादा क्षतिपूर्ति हो चुकी थी, सभी देशों की इकोनॉमिकल सिचुएशन थी वो बिगड़ चुकी थी, बीमार लोगों के पास खाने के लिए अनाज नहीं बचा था, काफ़ी सारी मतलब डिस्प्यूट्स हो चुकी थी, ठीक है। तो ये था इस तरह से अपना फर्स्ट वर्ल्ड वॉर रहा। अब इसके बाद में देखते हैं कि यार बहुत सारा नुकसान हो गया, जो मित्र राष्ट्र जिन्होंने इस युद्ध में जीत गए थे उन लोगों ने फिर बाद में उनका भी नुकसान ही हुआ था, युद्ध के अंदर सबका नुकसान होता है। तो उन लोगों ने मिलकर के एक बोला कि यार एक अपन संगठन बनाते हैं ऐसा जो कि युद्ध को रोक सके, क्योंकि युद्ध से सब जगह नुकसान होता है, सब जगह महामारियां फैल चुकी थी उस टाइम पे, काफ़ी सारे लोग मर गए थे, ऐसे खूब जनधन की हानि हो गई थी। तो उन लोगों ने मिलकर के एक बोला कि यार एक संगठन बनाते हैं अपन जो मतलब कि शांति का काम करेगा, सबको शांति करेगा, युद्ध को रोकेगा, लोगों को शिक्षा की व्यवस्था करवाएगा। इस तरह से उन्होंने लेकर के और एक संगठन की स्थापना की, वो था लीग ऑफ नेशन, ठीक है। अब अपन इसको अगर अंत आज के अपन देखते हैं कि यूनाइटेड नेशन, तो ये यूनाइटेड नेशन अपना हुआ था सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो यूनाइटेड नेशन के जगह पे था वो था लीग ऑफ नेशन, ठीक है। इस तरह से मतलब मान सकते हैं कि यूनाइटेड नेशन का बड़ा भाई था जो सेकंड युद्ध वर्ल्ड वॉर में मारा गया, ठीक है। अब इसकी स्थापना 10 जून 1920 को होती है। अब 10 जून 1920 की इसकी स्थापना होती है और इसके अंदर जो मेन रोल था इसको बनवाने का, इसकी जो मतलब कार्यविधि सब जो भी योजनाबद्ध इसकी परियोजना बनाई गई थी जिसके द्वारा, वो थे वुड्रो विल्सन, जो उस टाइम के तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति हुआ करते थे, ठीक है। क्योंकि वो अमेरिका जीता था, राष्ट्रमंडल मित्रमंडल का सदस्य था और मित्रमंडल देशों में सबसे अगर बोलें तो पावरफुल उस टाइम पे वही हुआ करता था बचे में, तो उनका राष्ट्रपति थे वुड्रो विल्सन, उनके द्वारा इसकी ब्लूप्रिंट तैयार किया गया लीग ऑफ नेशन का, ठीक है, अब इसका हेडक्वार्टर था जेनेवा स्विट्जरलैंड। तो यार देखो दोस्तों, इस चीज को आप ना एक याद कर लेना कि लीग ऑफ नेशन मतलब कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से पहले का यूनाइटेड स्टेट, उसकी हेडक्वार्टर था जेनेवा स्विट्जरलैंड, और अब जो अपना यूनाइटेड नेशन है उसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क के अंदर। ठीक है, तो अब यह है कि लीग ऑफ नेशन था क्या, <clears throat> ये आपको बता ही दिया कि राष्ट्र संघ लीग ऑफ नेशन, एक सेकंड पानी पी लूं। ठीक है, तो राष्ट्र संघ लीग ऑफ नेशन ये क्या पेरिस शांति सम्मेलन के फलस्वरूप संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्ववर्ती के रूप में, मतलब संयुक्त राष्ट्र संघ से पहले का एक अंतरशासनीय संगठन था। अंतरशासनीय संगठन का मतलब क्या था कि इसके अंदर जो मित्र राष्ट्रमंडल थे, जो युद्ध के अंदर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर जीत चुके जो राष्ट्र थे, वो इसके सदस्य हुआ करते थे मुख्यतः। और उसके बाद के अंदर थोड़े समय के बाद इसमें जैसे जर्मनी को भी शामिल किया गया था, जो हारे हुए देश थे उनको भी कुछ रिस्ट्रिक्शन के साथ में इनको शामिल कर लिया गया था। ठीक है, 28 सितंबर 1934 से लेकर के 23 फरवरी 1935 तक ये अपने मतलब फैलाव में सबसे बड़े लेवल पे था। बड़े लेवल पे किस तरह से, क्योंकि इसके अंदर जो सदस्य देश थे उनकी संख्या अट्ठावन थी, जो सर्वाधिक रही थी इस उसकी। ठीक है, अब उसके बाद में क्या होता है कि इसके उद्देश्य क्या रहे थे कि क्यों इसकी स्थापना की गई थी। तो इसके उद्देश्य आपको बताया कि जैसे जब आने वाले समय में युद्धों को रोकने के लिए, निशस्त्रीकरण के लिए, अंतर्राष्ट्रीय विवाद ना हो इसके लिए, उनको मतलब सुलझ उनको सुलझाने के लिए, और भी जैसे अनेक प्रकार के विवाद थे और जो मतलब कुछ सेवाएं टाइप थी जो लोगों को मतलब प्राइमरी जो रिक्वायरमेंट्स होती थी, शिक्षा हो गया, एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, वो अवेलेबल करवा सके, इसके लिए अपने उस टाइम पर लीग ऑफ नेशन की स्थापना की गई। ठीक है, ताकि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग्स बढ़ सके, जीवन जीने का स्तर लोगों का बढ़ सके, क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका था पूरे वर्ल्ड में, हर देश की इकोनॉमी गिर चुकी थी, लोगों के पास खाने के लिए का खाने के लिए अनाज नहीं था, पहनने के लिए कपड़े नहीं हुआ करते थे, मतलब काफ़ी ज़्यादा स्थिति सब डावाडोल सी हो गई थी इसकी वजह से। ठीक है, तो ये था अपना लीग ऑफ नेशन का। अब रहता है क्या लीग ऑफ नेशन जब इतना अच्छा कुछ काम कर रहा था सब कुछ, तो फिर ये मतलब चला क्यों नहीं? दूसरा वर्ल्ड वार तो हो गया था, उसके बाद भी इसकी स्थापना होने के बाद भी, तो ठीक है। अब ऐसे ही क्या था कि लीग ऑफ नेशन फेल कैसे हो गया, ये देखते हैं अपन। अब लीग ऑफ नेशन फेल हुआ, उसका मेन कारण तो देखो ऐसा है कि इसकी स्थापना फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से हुई थी और उन लोगों ने की थी जो जीत गए थे। ठीक है, अगर अपन डेली लाइफ में देखें, अपन दो जन किसी से लड़ते हैं और जो एक जन जीत करके कुछ बनाता है और हारने वाले को बोलता है कि तुम भी इसमें पार्टिसिपेट करो, तो वो हमेशा यही देखता है कि यार ये उसको मतलब बेइज्जती टाइप ही लगेगा, ठीक है। वैसे ही सेम ऐसे इसमें था, क्योंकि मित्र मंडल के देशों ने जो बनाया था, अमेरिका, जापान, अमेरिका, चीन, रशिया, ये थे, इसके अंदर जो मेजर पार्ट आधिपत्य उन्हीं का था। तो जर्मनी वगैरह ये थे, इनके बीच में एक मतलब कुंठा थी कि हम लोगों को हरा दिया, और एक वर्साय संधि थी उसकी वजह से उसमें ज़्यादा कुंठा थी। तो इसी तरह के मतलब थे कि जो हारे हुए देश थे वो एकत्रित होकर के वो चाहते थे अपने बदले के लिए, इसलिए उनको लोग इसके अंदर इससे मतलब जब धीरे धीरे 1920 के 1918 में जब युद्ध पूरा हो गया था, उसके बाद में काफ़ी टाइम के बाद में आकर के एक मतलब गुबार था जो निकलने लगा, और वो ये धीरे धीरे इसके कानून को मानने से इनकार करने लगे, ऐसा कुछ हुआ था। तो देखते हैं अपन दूसरा क्या था। दूसरा मेन कारण ये था कि इसकी जो संस्थापक थे वुड्रो विल्सन, वो अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। और अमेरिका की ही संसद, मतलब ऐसा हुआ था कि इसको लागू करने के लिए उस देश का मतलब इसको किसी देश का अगर सदस्य, किसी देश को इसका अगर सदस्य बनना है तो जरूरी था कि उसकी संसद के अंदर, उसकी संसद के अंदर इसका मतलब विधेयक पारित करना पड़ेगा। परंतु हुआ क्या है कि वुड्रो विल्सन जी ने इसके संस्थापक थे, उन्होंने स्थापना की और उन्हीं की राष्ट्र की संसद ने इसको पारित करने से मना कर दिया, ठीक है। तो एक ये भी इसका असफलता का कारण रहा। दूसरा ये आपको बता ही दिया कि जर्मनी को इसका सदस्य बनाया गया था, लेकिन वर्साय की अपमानजनक संधि के चलते जर्मनी ने कभी भी राष्ट्र संघ का साथ नहीं दिया। और है ना, इसके साथ और भी एक कई <clears throat> कारण हो सकते हैं, उन सबको मतलब ये सब कारण ही मिलकर के मतलब लीग ऑफ नेशन के तो फेल होने के कारण यही कारण बन गए बाद में जाकर के द्वितीय विश्व युद्ध के कारण, ठीक है। द्वितीय विश्व युद्ध का, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के 1945 तक, ठीक है। ये छह साल तक चलने वाला लंबा युद्ध था, जिसके अंदर ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से भी भयानक किस्म का युद्ध था, काफी ज्यादा नुकसान हो गया था। अब इसके मतलब कारण देखें अगर कि यार सेकेंड वर्ल्ड वॉर का क्या कारण रहा, तो आपको मैंने बताया कि हर वर्ल्ड अभी तक जो दो वर्ल्ड वॉर हुए हैं उनका सेंटर रहा है यूरोप, यूरोप महाद्वीप। और अभी जैसे अपनी अगर अपन करंट में बात करें तो करंट में भी रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा था, ठीक है। तो सब लोगों को ऐसे वे यूरोप महाद्वीप के अंदर आते हैं तो उनके उनको देख के सब लोग पूरी दुनिया के लोग डरे हुए थे कि तीसरा वर्ल्ड वॉर ना हो जाए, ठीक है। तो अभी तक जैसे उनके अंदर कंटिन्यूस चल ही रहा है। अब बात करते हैं पेरिस की, अब मतलब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के क्या कारण रहे वा, वा, वर्ल्ड वॉर होने के, तो उसकी बात करें पेरिस की शांति वार्ता। जैसे आपको बताया पेरिस शांति वार्ता फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के जीते हुए जो लोग थे उन्होंने जीत को सेलिब्रेशन करने के टाइप में उस तरह से पेरिस शांति वार्ता रखी थी, जिसमें हारे हुए लोगों को भी बुलाया था और उनको मतलब एक संधि, उनके सभी के साथ में एक एक संधि की गई थी, जिसके अंदर मतलब कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए थे कि आप ये नहीं कर सकते, इतना यहाँ तक अपन मतलब प्रसार कर सकते हो, इतनी सेना रख सकते हो, ये हथियार रख सकते हो, ठीक है। इस तरह के वो कई वो लगा दिए गए थे रिस्ट्रिक्शंस, उनसे भी लोग मतलब भौकलाए हुए थे कई राष्ट्र। मैं ये रीजन भी था। दूसरा था आर्थिक मुद्दे। मतलब हुआ क्या ना कि यूरोप महाद्वीप के अंदर 1920 का ये एक उभरता हुआ महाद्वीप था जिसके अंदर आर्थिक स्तर काफ़ी अच्छा था, परंतु जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तो आर्थिक इकोनॉमी स्तर गिर गया और <clears throat> लोगों के पास मतलब वो डेवलपमेंट रहा नहीं जो पहले था। इससे क्या हुआ कि लेकिन यूनाइटेड स्टेट में आए परिवर्तन ने यूरोप में भी आर्थिक मंदी का दौर ला दिया। उस युद्ध ने भी क्या आर्थिक मंदी का दौर ला दिया था वहाँ पे, जिसकी वजह से भी अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर एक कारण हुआ। दूसरा था नेशनलिज्म। अब जब क्या है कि जब यूरोप के कई छोटे देश थे, वो लोग जो हार चुके थे उनके ऊपर संधियां लगा, मतलब संधियों के तहत उनसे समझौता किया गया था कि आप उनके ऊपर काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए थे, तो वो सब लोग आपस में मिल गए। और जब मतलब एक दबा हुआ व्यक्ति दो आपस में मिलते हैं ना, तो एक नेशनलिज्म उनके बीच में पनपने लगी। नेशनलिज्म पनपते पनपते ये नेशनलिज्म क्या कि एक दूसरे के लिए कट्टरपंथीता होती गई। कट्टरपंथीता होते होते धीरे धीरे ये युद्ध के द्वितीय युद्ध, युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध के रूप में मतलब <clears throat> प्रकट हुई। दूसरा था डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप का मतलब समझे तो अब इसमें क्या था कि अमेरिका, चाइना, इनकी क्या आधिपत्य था। तो ये मतलब जब किसी के पास पावर ज़्यादा आ जाती है ना तो वो मतलब दमन करने लगता है। कई कई नीतियाँ ऐसी बना दी गई जिनसे कई देशों का दमन हो रहा था, तो वो लोग भी इसके खिलाफ खड़े हो गए। तो मतलब अपन ऐसे बोल सकते हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के रीजन मोस्टली रीजन वही थे जो लीग ऑफ नेशन के फेल होने के रीजन थे, ठीक है। दूसरा था दो पक्षों का बनना। दो पक्षों का वही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से दो पक्ष बन गए थे, एक की जीत हो गई थी, दूसरे हार वाले, दोनों के बीच में बनती नहीं थी, तो वो मतलब कहीं ना कहीं एक कुंठा दबा के बैठे थे कि वो निकालनी है, तो ये सेकंड वर्ल्ड वॉर उसका रीजन रहा, ठीक है। अब सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद के अंदर जो अपना निकल के आता है वो है यूनाइटेड स्टेट, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट जो अभी तक अपन जिसको देख रहे हैं। अब इसका देखो यूनाइटेड स्टेट, इसका नामकरण जो नाम दिया था ना वो दिया था उस टाइम के, कि कब के <clears throat> मतलब उस टाइम के अमेरिकी राष्ट्रपति एफ डी रूजवेल्ट ने, ठीक है, इसका नामकरण उन्होंने ही दिया था। और उनके द्वारा इसकी मतलब कार्यविधि की योजनाएं बनाई गई, इस उन्हीं के द्वारा इसकी स्थापना के, मतलब पहले जो फर्स्ट वाला था लीग ऑफ नेशन उसकी की गई थी वुड्रो विल्सन्स के द्वारा, जो वो भी अमेरिका के राष्ट्रपति थे, एफ डी रूजवेल्ट। ये उस इस समय के जो सेकंड वर्ल्ड वार जब हुआ था 1942 का, तब के ये अमेरिका के राष्ट्रपति थे एफ डी रूजवेल्ट। इन्होंने यूनाइटेड नेशन की स्थापना की। दो फिर बाद में जब वर्ल्ड सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे यूएन चार्टर हुआ एक, जिसके अंदर इनके द्वारा कुछ सुझाव वगैरह रखे गए, इसके ऊपर डिस्कशंस किए गए कि यार इस तरह से अपने एक ना नेशन होना चाहिए, एक संगठन होना चाहिए इंटरनेशनल लेवल पे, जो इस तरह की कोई भी समस्या आती है, वर्ल्ड वॉर की हो गई, कोई महामारी आ गई, जैसे अभी अपने कोविड महामारी चल रही थी, तो इस तरह की कि मतलब मिलकर के निपट सके और उनके ऊपर एक सबका एक मत राय हो सके। तो इस तरह से ऐसा कोई संस्था वो होना संगठन होना चाहिए। तो उन्होंने एफ डी रूजवेल्ट इस बात पे यूएन चार्टर 1942 के अंदर इसके ऊपर चर्चा की गई, ठीक है। अब दूसरा होता है कि एक ये साइन किया गया कब, यूएन चार्टर साइन कब हुआ। कभी-कभी एग्जाम्स के अंदर पूछ लिया जाता है कि ये यूएन चार्टर कब साइन हुआ या फिर किस कॉन्फ्रेंस के दौरान हुआ। तो डम्बल्टन ओके कॉन्फ्रेंस के दौरान 1944 के अंदर ये साइन हुआ था वॉशिंगटन डीसी के अंदर, ठीक है। ओ सॉरी, इसके ओएक डम्बल्टन ओक कॉन्फ्रेंस के दौरान तो इसका ब्लूप्रिंट तैयार हुआ था, सॉरी, ठीक, इसका ब्लूप्रिंट बन करके तैयार हो गया है। मतलब जैसे एक मतलब इसकी कार्यविधि की, कि किस तरह से ये काम करेगा उस तरह का ये एक पूरा ब्लूप्रिंट बन करके तैयार हो गया था डम्बल्टन ओक कॉन्फ्रेंस 1944 वॉशिंगटन डीसी के अंदर, ठीक है। अब ये यूएन चार्टर साइन कब हुआ था? यूएन चार्टर साइन हुआ था 26 जून 1945 को, ठीक है। ये 26 जून 1945 को यूएन चार्टर साइन हुआ था। कब, कहाँ, किस कॉन्फ्रेंस में हुआ था? तो सैन फ्रांसिस्को में कॉन्फ्रेंस थी, उसके अंदर हुआ था। अब उस टाइम पे जब ये साइन हुआ था तो इसके अंदर 51 कंट्री थी और जो लास्ट वाला 51 कंट्री था वो हुआ करता पोलैंड हुआ था, जिसने इस पे साइन किया था, ठीक है। तो <clears throat> अब दूसरा आता है कि अब ये लागू कब हो गया था, क्योंकि अपन जैसे अब अभी भी अपन बनाते हैं कि यूनाइटेड नेशन डे मनाते हैं 24 अक्टूबर को, तो ये 24 अक्टूबर 1945 को लागू कर दिया गया था। ये come into force, UN charter entered into force मतलब लागू हो चुका था 24 अक्टूबर 1945 को, जिसको आज अपन यूनाइटेड नेशन डे के रूप में मनाते हैं, ठीक है। <clears throat> अब इसके लागू होने के बाद में ये पूरी तरह से अपने फ्रेम में आ चुका था। जब ये यूनाइटेड नेशन लागू हुआ तो इसके अंदर कंट्रीज हो चुके थे 193। देखो जब ये साइन हुआ था तब इसके अंदर कंट्रीज थे 51 और 51 वाला लास्ट वाला जो था वो था पोलैंड, ठीक है। और जब ये लागू हुआ तो ये अपनी पूरी फ्रेम में आ चुका था, 193 इसके अंदर कंट्रीज थे। और लास्ट वाला था साउथ सूडान, जो 2011 के अंदर इसने अभी 2011 में जो इसका मेंबर बनाया, अभी सॉरी अब टोटल इसके 193 मेंबर्स हैं प्रेजेंट के अंदर। और 2011 के अंदर जो लास्ट इसका कंट्री मेंबर बना था वो था साउथ सूडान, ठीक है। अब अगर इसकी बात करें अपन इसके कुछ सिंबल्स की, तो इसके सिंबल्स मतलब यूनाइटेड नेशन का सिंबल जो अपन इधर इस साइड में दे रखा है, ये यूनाइटेड नेशन का सिंबल होता है। इसके अंदर क्या है ना कि दो तरफ में ओलिव लीव मतलब जैतून की पत्तियां लगी हुई हैं, जिनके बीच के अंदर एक मतलब वर्ल्ड मैप को दिखाया गया है सर्कल्स के बीच के अंदर, ठीक है। तो ये यूनाइटेड नेशन का सिंबल है। और अगर फ्लैग की बात करें तो यही सिंबल व्हाइट कलर के अंदर, ठीक है, व्हाइट कलर के अंदर नीले कपड़े के ऊपर होता है, वो इसके फ्लैग को बताता है। और ये इसकी जैतून की, कई बार पूछ लेता है कि कौन से पेड़ की पत्तियों को यूनाइटेड नेशन के सिंबल के अंदर यूज, यूज किया गया है, तो बोलते हैं जैतून की पत्ती। अब जैतून की पत्तियों को क्यों किया गया है? क्योंकि जैतून को शांति का प्रतीक माना जाता है दोस्त। किसका प्रतीक माना जाता है? शांति का प्रतीक माना जाता है जैतून को। तो अब इसकी तो स्थापना ही पीस के लिए हुई है, तो इसलिए अपन ने इसके अंदर जैतून की पत्तियों को काम में लिया गया है, ठीक है, ये साइन के अंदर। तो ये बताई दिया अपन ने, flag of the United Nation was adopted in October 1947, ठीक है, ये इसके फ्लैग को अक्टूबर 1947 के अंदर अपन ने एक्सेप्ट किया था। अब आगे आ जाते हैं इसके एम्स, मतलब यूनाइटेड नेशन के क्या एम थे। तो यूनाइटेड नेशन के वही थे पीस, पीस क्रिएट करना पूरे वर्ल्ड के अंदर, पीस मेंटेन करना, ठीक है, इंटरनेशनली मतलब कानून व्यवस्था को बनाए रखना, सब मतलब एक दूसरे से विवाद ना हो, किसी भी तरह की कोई विवाद हो तो उसको सॉल्व कर दिया जाए, ठीक है। दूसरा था कि लोगों की जो जीवन की जीने की स्तर है उसको बढ़ा दिया जाए। जीवन जीने के स्तर से मतलब सीखे तो अपन एजुकेशन अवेलेबल करवा दे, ईजीली एजुकेशन अवेलेबल होनी चाहिए। हेल्थ मतलब मेडिसिन वगैरह जो भी हेल्थ उनकी अच्छी होनी चाहिए, इस तरह से। आगे और इसके थे और भी जैसे ह्यूमन राइट्स था, प्रोटेक्ट ह्यूमन राइट्स, मतलब लोगों को अपने मानवाधिकार की रक्षा करना, लोगों को मानवाधिकार <clears throat> उपलब्ध करवा, मतलब उनको बताना कि आपके ये मानवाधिकार हैं, आप मतलब उनके अधिकारों के बारे में अवगत करवाना। दूसरा था कि प्रोवाइड एजुकेशन, हेल्थ, ये सब आ गया। तो ये सब इसके क्या एम, एम थे, उद्देश्य थे कि un द्वारा ये प्रोवाइड करवाए जाएंगे पूरे वर्ल्ड के अंदर, ठीक है। अब ये देखो ये इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर un का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क के अंदर, और लीग ऑफ नेशन का हेडक्वार्टर कहाँ था? जेनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर, ठीक है। दूसरा था कि अब इसकी लैंग्वेज के लिए बात करें अगर अपन यूनाइटेड नेशन की लैंग्वेज के बारे में, तो यूनाइटेड नेशन <clears throat> के अंदर 6 ऑफिशियल लैंग्वेज थे। अब ये पहले 5 थी, लेकिन एक बाद में अरेबिक लैंग्वेज और जोड़ी गई सबके लास्ट में, ठीक है, सबके लास्ट में अरेबिक लैंग्वेज जोड़ी गई। जो 5 थी वो कौन कौन सी थी? एक चाइनीज थी, इंग्लिश थी, फ्रेंच थी, रशियन थी, स्पेनिश थी। अब इसको याद करने का तरीका देखो यार, मैंने इसमें ना शॉर्ट ट्रिक बनाया है फ्रिस्का। फ्रिस्का मतलब एफ का मतलब है फ्रेंच, आर का मतलब है रशियन, ई का मतलब है इंग्लिश, एस का मतलब है स्पेनिश, सी का मतलब है चाइनीज और ए का मतलब है अरेबिक। इसके अंदर लास्ट के अंदर ए रखा है, तो मतलब अपन समझ सकते हैं कि सबके लास्ट में जोड़ने वाली जो लैंग्वेज है वो अरेबिक है, ठीक है। दूसरा अपन बात करते हैं कि इसके अंदर ऑफिशियली जो वर्किंग लैंग्वेज है जिसके अंदर इसमें वर्क होता है वो इसकी है इंग्लिश और फ्रेंच, दो इसकी वर्किंग लैंग्वेज हैं। ठीक है दोस्त, तो ये अपने मतलब क्या एक एक फ्रेमवर्क हो गया। अब इसके बाद में अपन आगे डिस्कस करेंगे इसके अंदर कि इसके ऑर्गन्स कौन से हैं, जैसे जनरल असेंबली है, जनरल काउंसिल है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, ये सब अपन इसके मतलब ऑर्गन्स के बारे में भी अपन अभी डिस्कशन करेंगे जो अपन नेक्स्ट वाले सेशन में करने वाले हैं। ठीक है, तो ये यार यूनाइटेड नेशन को ना अपन इस तरह से ही ना लें कि अपन के एक एजुकेशन के अपन कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसकी वजह से नहीं, यूनाइटेड अपन ना इस वीडियो को इस तरह से अपने और दूसरों के साथ शेयर करो, क्योंकि यूनाइटेड नेशन ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में अपने को पता होना चाहिए, क्योंकि बहुत ही बार अपन न्यूज़ वगैरह देखते रहते हैं, उसके अंदर चलता रहता है कि ये मामला un में लेके जाया जाएगा वगैरह, तो अपन को जब तक ये समझ में ही नहीं आएगा कि यूएन है क्या, तब तक अपन को क्या वो न्यूज़ वगैरह समझ में आएंगी। ठीक है, तो दोस्तों बढ़िया, खुश रहो, हेल्दी रहो, स्वस्थ रहो, मज़े करो। Okay, thank you.